इमाचल परदेश के जिला उना में परवासी मजदूरों की जुग्यों में आग लगने का सिलसला नहीं थमपा रहा है अधिकतर आग का तांडव जिला में देखने को मिल रहा है एक तरह से उना जिला में आग का तांडव बढ़ने लगा है आग तक जिले में क्रीब 500 से अधिक परवासी मजदूरों की जुग्यों में आग लग चुकी है रविवार को सुभा क्रीब 10 बजे हरोली विधानसबा छेतर के तैत घालू वाल में सवा नदी की नारे रहे परवासी मजदूरों की क्रीब 100 जुग्यों जलकर राख हो गए करीब 10 लाख रुपे से अधिक के नुक्सान का नुवान है आग की इस घटना में परवासी मजदूरों की नगदी घरेलू समान भी जलकर राख हो गया आग की चपेट में एक मोटर साइकल भी आ गई वहीं आग की घटना के दुरान अफ्रा तफ्री मची रही आग ने अपना कहर इस तरह पर पाया कि देखते ही देखते परवासी मजदूरू की जुग्या जल गई आग की घटना के सूचना किसी दागिर ने अगनी शमन केंदर उना को दी जिसके चलते अगनी शमन केंदर की टीम मौके पर पहुंची आग को नियंतरित करने के लिए इस टीम को भी कड़ी मशक्कत करनी पड़ी बताया जा रहा है कि आग की घटना का नियंतरन करने के लिए उना अगनी शमन की दो गाड़ी अमोके पर पहुंची वहीं एक गाड़ी टाहली वाल फायर चोकी से मंगवाई गई ताकि आग को नियंतित किया जा सके अधित जाएं पर पर्शाष्ण जो फाहिए कर नुपसान है मेरा क्या कर जला अपका सब्सक्राइब कर जल गया जल गया गया अधिया बच्चों के तें वहीं सब जल गया अंदरी लड़कियों कि साधी के लिए रखे ते गए चार चार बेटी है चारों कथा तो कुछ कैस भ जब पहुंचे थे हम तो हम प्लाट में चले गया थे यहां पर मैजूद नहीं थे हम